असी का दशक संगम नगरी प्रयाग्राच रियानी उस वक्त का इलाबाद जो अपनी पवित्रता और धर्म करम के लिए मशूर था लेकिन धर्म करम से अलग भी इलाबाद में अलग दुनिया वस्ती थी और ये दुनिया थी अपराद की इस पवित्र नगरी में चांद बाबा नाम के कुख्यात बदमाश का खौक इस कदर फैला हुआ था कि लोग रात में बाहर निकलने से भी ढड़ते थे पुलिस के लिए चांद बाबा डर का दूसरा नाम था और इसलिए उसके गिरेबान पर हाठ डालने से पुलिस वाले हमेशा परेज करते थे पुरे आलाबाद में चान्द बाबा का डर फिला हुआ था लेकिन कोई ऐसा भी था जो देख रहा था चान्द बाबा को हराने के सपने तांगे पर बैठकर इलाबाद की सड़कों पर निकलता छोटी सी अमर का एक लड़का मन में ही ये ठान चुका था कि चांद बाबा को हरा का इलाबाद का डॉन बनना है ये लड़का कोई और नहीं बाउबली विदायक अतिक एहमद थे जिनसे एक वक्त में बोई राज की पुलीस भी घपराती थी अतिक एहमद की कहानी शुरू होती इलाबाद की इनी गलियों से इलाबाद का चक्या इलाका साल 1962 में एक तांगे वाले के परिवार में सबसे बड़े बेटे के रुप में जन हुआ एक लड़के का नाम रखा गया अतिक एहमद पिता इलाबाद की सबकों पर तांगा चलाते थे और परिवार का पेट बढ़ते थे अतिक के बाद उसके और भी भाईवेन हुए परिवार बढ़ने लगा और साथी बढ़ने लगी गरीबी जैसे जैसे अतिक बढ़ा होने लगा वो सबने देखने लगा पैसे कमाने की अतिको जल से जल अमीर बनना था देस्टी क्लास में फेल होने के बाद उसने पड़ाई छोड़ दी और गुंडा गर्दी में लग गया उसका मकसदता अलाखे के सबसे बड़े माफिया चांद बाबा को हराना वो चांद बाबा जिसका उस समय तक इलाबात में छतर राच हुआ करता था चांद बाबा के आतंग से कई छोटे गुंडे ममाली परिशान थे और जैसी अतिक एहमत सामने आया उनसा अपने चांद बाबा के खिलाफ अतिक का साथ देना शुरू कर दिया और बड़ी तेजी से प्रागाज में चांद बाबा के अलावा भी एक नाम गुंच ने लगा और वो था चक्या के तांगे वाले का बेटा अतिक एहमत अतिक एहमत बैसे कमाने के लिए पुरे शहर भर से रंगदारी वसुने लगा मैच 17 साल की उमर में अतिक एहमत परहत्या का आरूबी लगा लेकिन ये सब इसके होशले परस्त नहीं करे बलकि और बड़ा रहे थे चांद बाबा गैंग से अकसर अतिक एहमत गैंग के जगड़गी खबरे आने लगी दीने दीने चांद बाबा का रुत्पा कम हो रहा था और अतिक एहमत का बढ़ रहा था इलाबात के इस नए गैंग स्टर की नज़र सिर्फ इलाबात तक सिमित नहीं थी बलकि तो पुरे राज में अपने आतंग का राज खयाम करना चाहता था करिब दस सालों में अपरात की दुनिया में अतिक ने बड़ा नाम कमा लिया गरिब तांगे वाले के बेटे के पास अब पैसी कोई कमी नहीं थी चोटी से उम्र में ही अतिक पर 80 से जादा हत्या हत्य की साजिश, रंगदारी, दोखादाडी, आम सेक्ट जिसे कई मामले दर्च हो चुके थे उस समय के सभी गेंटरस के बीच अतिक की तूती बोलती थी लेकिन एक चीच जो अभी तक अतिक के पहुच से दूर थी वो थी सत्ता की पावर अतिक अहमत का 1990 तक बड़ा कद हो चुका था, पुलिस भी अतिक अहमत के नाम से खौफ काने लगी थी कई बड़े नेताओं से भी अतिक अहमत का उठना बैटना था और इसलिए अतिक अहमत को ये समझ आने लगा कि पेसे के अलावा अगर पावर भी चाहिए तो सियासत का शतरंज खेलना होगा 1990 में अतिक अहमत ने निर्दली उम्मिद्वार के रूप में लावाद से पहला चुनाव लड़ा दूसी तरफ चांद बाबा भी चुनावी संग्राम में थे लेकिन जीत मिली अतिक अहमत को अब अतिक अहमत नेताजी बन चुके थे लेकिन सफेत कपड़ों में नजर आने वाले इस माफिया के काम भी काले ही थे जीत के कुछ समय बाद ही चंद बाबा की सरे बाजार हत्या कर दी गई अरुप अतिक अहमत पर थे लेकिन इसके बाउजित अतिक अहमत की ताकत बढ़ती जा रही थी अतिक अहमत ने पहले तीन बात तो निर्दली चुनाव लड़कर जीत हासिल की 1996 में समाजवादी पार्टी ने उने टिकेट दी और अतिक समाजवादी पार्टी के विदायक बने सफेद कपडों में अतिक अहमत शान ही अलग थी एक तरफ राजनीतिया खेल चल रहा था दूसरी तरफ उपनगर पट्टा रंगदार यृबू माफिया का करोबार फिलाने के आरोप बढ़ते जा रहे थे करोड रुपए की संपती का मालिक बन चुके एक चक्या का इस लड़के को महेंगी विदेशी गाणिया खुब लुबाती थी अतिक अहमत को हत्या रखने का भी शोक था और वक्त आ चुका था अपतिक को अपने सारे शोक पूरे करने थे जब ये अतिक का काफिला निकलता महेंगी गाणियां उनकी काफिले का हिस्सा होती चार बर विदायक बन चुके अतिक एहमत की कबजे में अर्बो रुपए की जमीन थी 2004 में अतिक एहमत ने राजनीती की नहीं राच चुनी 2004 में अपना दल ने फुल पूल स्टीट से अतिक को सांसत का टिकेट दिया और अतिक ने इस पर जीत दर्ज भी की प्राराज के माफिया ने संसत कर सफर पूरा कर लिया था तांगे में बैटकर जिन सब सबनों को अतिक ने देखा था वो पूरे हो रहे थे लेकिन कहते हैं न अगर अपराद के दलदल में कोई एक बार फसे है तो बाहर निकलना नाममकिन है और यही हुआ अतिक एहमत के साथ BSP नेतर राजुपाल ने अतिक के भाई अशब को मात दी और ये बात अतिक एहमत को पसंद नहीं आई राजुपाल को चिनाओ जीते भी कुछ मैने भीते थे कि उनकी हत्ताय करवादी गई राजुपाल की काफिले पर अतिक एहमत गैंग ने जोदार फाइरिंग की राजुपाल को उननी इस गोलें से चलनी कर दिया सिफ़दा जिन पहले ही राजुपाल की शादी हुई थी लेकिन अतिक एहमत को राजनीती में चैलेंज करना राजुपाल के लिए मौत का सबब बन चुका था राजुपाल की पतनी पूजा ने अतिक एहमत और उसके भाई के खिलाफ मामला दच कर वाया उस वक्त राजम समाजवादी पार्टी की सरकार थी अतिक एहमत पर कोई कारवारी नहीं हुई अगली बाज चुना में अतिक एहमत अपने भाई श्टफ को जीत दिलवाले में काम्याप मिली पूजा साथ में बड़ा बदला हुआ अतिक एहमत और उनके गेंग के बुरे दिल बीएसपी सरकार के आते ही अतिक एहमत को राज का मुस्ट वांड़ेट अपरादी गोशित किया गया अतिक एहमत पर इनाम भी जारी कर दिया गया कुछ समय पहले तक उत्तर परदेश में उनका दबदबा बना रहा इस बाबो बाहु बली नीता को अब बगोड़ा परादी माल लिया गया पुलिस अतिक के पिछे पड़ी हुई थी और आखिर कर दिल्ली से उन्हें गरफतार किया गया और फिर यूपी की अलग-अलग जेलों में वो बंद रहे लेकिन एक बार फिर वक्त बदला दोजार चौदा में जब अखिलेश की सरकार आई तो अतिक एहमत को जमानत मिल ग हुआ और इस मामले में अतिक एहमत का नाम सामने आया और फिर गरफतारी हुई सुप्रिम कोट आदेश पर उत्रपेदे से बाहर उने गुजरात की साबर मती जेल में बेजा गया और तब से इलावात कि बावबली नेता को गुजरात की साबरमी जेल में बंद रखा गया अतिक एहमत के परिवार के दो लोग भी जेल में हैं अतिक भाय शब बरेली में बंद हैं जबकि छोटा बेटा नेनी जेल में सलाखों के पीछे है अतिक एहमत के बड़े बेटे को अभी कुछ समय पहले गिरफतार कर लिया गया है अतिक परिवार के अलावा उनके सारे ब्रगों को भी जेल में भीज़ दिया गया है इसी के साथ परने रहे इसे सुन्दे के साथ धन्यवाद